नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी के Test Series को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम सॉल्व करने वाले हैं Test Series 2 को, जिसके अंतर्गत सॉल्व करेंगे हम कुछ और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को, जहां से सीधे-सीधे आपके Super-tet एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन और इस Test Series का 21 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर 21 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि किशोरावस्था को किस विद्वान ने गंभीर उथल-पुथल की अवस्था कहा है। यानी कि जो किशोरावस्था है, जिसे हम एडोलसेंट पीरियड कहते हैं, इसको किस विद्वान ने गंभीर उथल-पुथल की अवस्था कहा है। यानी कि गंभीर उथल-पुथल की अवस्था जो है वो किशोरावस्था को कहा जाता है और ये कथन किस विद्वान ने प्रस्तुत किए हैं। ऑप्शन ए कहता है स्टैनले हॉल ने, ऑप्शन बी कहता है क्लार्क ने, ऑप्शन सी कहता है वेवर ने और ऑप्शन डी कहता है विलियम जेम्स ने। अब आपको बताना है कि किशोरावस्था को किस विद्वान ने गंभीर उथल-पुथल की अवस्था का नाम दिया है। तो ये जो विद्वान है स्टूडेंट्स वो है आपके स्टैनले हॉल, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। यानी कि स्टैनले हॉल ने किशोरावस्था को गंभीर उथल-पुथल की अवस्था कहा है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 22 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 22 आपसे कहता है कि अनुवांशिकता का वाहक होता है, यानी कि अनुवांशिकता हेरिडिटी का वाहक कौन होता है, यानी कि कौन अनुवांशिकता को आगे बढ़ाता है, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है आरएनए केंद्रक, ऑप्शन बी कहता है केंद्रक, ऑप्शन सी कहता है जीन्स और ऑप्शन डी कहता है शीरा। अब आपको बताना है कि अनुवांशिकता का वाहक कौन होता है। तो आपने पढ़ा है कि अनुवांशिकता का जो वाहक होता है वो जीन्स को मानते हैं, क्योंकि जीन्स ही हमारी हेरिडिटी को आगे लेकर जाते हैं। यानी कि माता-पिता से जो गुण हमें प्राप्त होते हैं उसी गुण को हम अनुवांशिकता कहते हैं और इसका वाहक होता है आपका जीन्स। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर सी जीन्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 23 आपसे कहता है कि अधिगम, धारण, पुनः स्मरण तथा पहचान आदि प्रक्रियाएं आती है। यानी कि जो अधिगम है, धारणा है, पुनः स्मरण है, यानी कि किसी चीज को दोबारा याद करना, स्मरण करना और पहचान करना, ये जो भी प्रक्रियाएं हैं ये सब आती हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? ऑप्शन ए कहता है ध्यान के अंतर्गत, ऑप्शन बी कहता है कल्पना के अंतर्गत, ऑप्शन सी कहता है रुचि के अंतर्गत और ऑप्शन डी कहता है स्मृति के अंतर्गत। अब आपको बताने हैं कि अधिगम, धारण, पुनः स्मरण तथा पहचान आदि प्रक्रियाएं जो आती हैं वो किसके अंतर्गत आती हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर आप कोई चीज़ सीखते हैं या किसी चीज़ को आप धारण करते हैं या किसी चीज़ को आप पुनः स्मरण करते हैं, यानी कि याद करते हैं या पहचान करते हैं, तो ये सभी प्रोसेस आपके आते हैं स्मृति के अंतर्गत, यानी कि आपकी मेमोरी के अंतर्गत ये सभी चीज़ें डिपेंड करते हैं। अगर आपकी स्मृति पावर ज़्यादा हो तो आप चीज़ों को लंबे समय तक याद रख सकते हैं, यानी कि स्मरण रख सकते हैं।
इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी अधिगम, धारण, पुनः स्मरण और पहचान, ये सभी प्रक्रियाएं आपकी स्मृति के अंतर्गत आते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 24 आपसे कहता है कि वह प्राप्तांक जो किसी प्रदत्त को दो बराबर भागों में बांटता है कहलाता है। यानी कि वह कौन सा प्राप्तांक है जो किसी डेटा को, यानी प्रदत्त का मतलब होता है स्टूडेंट्स डेटा, जिसको दो बराबर भागों में बांटता है, यानी कि दो भागों में डिवाइड करता है, तो उसको हम क्या कहते हैं। ऑप्शन ए कहता है समांतर माध्य, ऑप्शन बी कहता है माध्यिका, ऑप्शन सी कहता है बहुलक और ऑप्शन डी कहता है उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर आपको बताना है कि दो बराबर भागों में बांटने वाला जो डेटा होता है उसको हम क्या कहते हैं। तो देखिए समांतर माध्य का फॉर्मूला होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या, तो ये तो दो बराबर भागों में नहीं बांटती है। और बहुलक का अर्थ होता है कि कोई भी डेटा में जो संख्या ज्यादा बार आती है उनको हम बहुलक कहते हैं, तो ये भी नहीं हो सकता। और अगर ये नहीं हो सकता तो आपका ऑप्शन नंबर डी भी नहीं हो सकता। तो इसका मतलब बचा हुआ ऑप्शन आपका है मध्यिका, इसका मतलब राइट ऑप्शन आपका है मध्यिका। और आपने मध्यिका में भी पढ़ा होगा, अगर n की वैल्यू मान लीजिए पाँच है, यानी कि n विषम संख्या है, तो अगर आप मध्यिका को कैलकुलेट करते हैं तो इसमें आप कैलकुलेट करते हैं मध्यिका बराबर n plus one upon two वा पद, और अगर आपके पास पाँच आ जाए तो पाँच प्लस एक बटे में दो, तो छः बटे दो, इसका मतलब तीसरा पद। कहने का मतलब ये है कि आपके पास एक पद ये है, एक पद ये है, एक पद ये है, एक पद ये है और एक पद ये है। मान लीजिए पांच पद है तो दो पद आप लेफ्ट से हटा दीजिए और दो पद आप राइट से हटा दीजिए, तो बचा हुआ जो मध्य का पद होता है वही आपके पदों को बराबर भागों में बांटता है। और ये फॉर्मूला आपके मध्यिका के अंतर्गत आते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है माध्यिका, यानी वह प्राप्तांक जो किसी भी डेटा को दो बराबर भागों में बांटता है उसको हम मध्यिका कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पा रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 25 आपसे पूछता है कि मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुना सौ, ये जो फॉर्मूला है स्टूडेंट्स, ये सूत्र किसका मापन करता है, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है अर्जित ज्ञान का, ऑप्शन बी कहता है बुद्धि लब्धि का, ऑप्शन सी कहता है आयु का और ऑप्शन डी कहता है लंबाई का। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है, आप पहुंच गए होंगे कि ये जो मापन करता है वो बुद्धि लब्धि का, क्योंकि बुद्धि लब्धि आईक्यू का फॉर्मूला होता है मेंटल एज यानी एम ए बटे सी ए इंटू में हंड्रेड। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर बी, कि ये जो सूत्र है ये मापन करता है बुद्धि लब्धि का। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 26 आपसे कहता है कि शारीरिक रचना, बुद्धि, रुचि, व्यक्तित्व आदि में एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से भिन्न होना कहलाता है। ऑप्शन ए कहता है सामूहिक भिन्नता, ऑप्शन बी कहता है बौद्धिक भिन्नता, ऑप्शन सी कहता है शारीरिक भिन्नता और ऑप्शन डी कहता है व्यक्तिगत भिन्नता। यानी कहने का मतलब शारीरिक रचना, हेल्थ के आधार पर, बुद्धि के आधार पर, इंटरेस्ट के आधार पर और पर्सनैलिटी के आधार पर जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से भिन्न होते हैं, अलग होते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? बहुत ही सिंपल प्रश्न है, राइट ऑप्शन इसका है व्यक्तिगत भिन्नता, यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेस इसको हम कहते हैं। और ये टॉपिक आप C.D.P के अंतर्गत पढ़ कर आए हैं, आपके Super-tet में पहला ही टॉपिक है व्यक्तिगत भिन्नता का C.D.P के अंतर्गत, और इसको आप बहुत अच्छे से पढ़ कर आए हैं, इसलिए इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 27 आपसे कहता है कि संज्ञानात्मक क्षमता की कमी से व्यक्ति को कठिनाई होती है। देखिए संज्ञानात्मक क्षमता यानी कि जो आपकी कॉग्निटिव एबिलिटी है, इसकी कमी से व्यक्ति को कठिनाई होती है। तो किस चीज़ की कठिनाई होती है? ऑप्शन ए कहता है शारीरिक विकास में, ऑप्शन बी कहता है बौद्धिक विकास में, ऑप्शन सी कहता है व्यावसायिक विकास में और ऑप्शन डी कहता है समायोजन में। तो संज्ञानात्मक यानी कि ज्ञान का संबंध आपके बुद्धि से होता है, तो संज्ञानात्मक क्षमता की कमी से व्यक्ति को जो कठिनाई होती है वो बौद्धिक विकास में होती है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 28 आपसे कहता है कि सिगमंड फ्रायड द्वारा प्रतिपादित व्यक्तित्व विकास के सिद्धांत को कहा जाता है। यानी कि जो सिगमंड फ्रायड है, जो मनोवैज्ञानिक सिगमंड फ्रायड है, उनके द्वारा जो व्यक्तित्व के विकास के सिद्धांत में जो सिद्धांत प्रतिपादित किए गए हैं उसको किस नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए कहता है शारीरिक विकास का सिद्धांत, ऑप्शन बी कहता है भावात्मक विकास का सिद्धांत, ऑप्शन सी कहता है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत और ऑप्शन डी कहता है ज्ञानात्मक सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका बनता है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि सिगमंड फ्रायड ने जो व्यक्तित्व विकास के सिद्धांत प्रतिपादित किए हैं उस सिद्धांत का नाम है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 29 आपसे कहता है कि मैकडूगल ने कितने प्रकार के संवेग बताए हैं, यानी कि जो मैकडूगल साहब है उन्होंने कितने प्रकार के संवेगों की बात की है, उन्होंने कितने प्रकार के संवेगों के बारे में बताया है। ऑप्शन ए कहता है 3, ऑप्शन बी कहता है 5, ऑप्शन सी कहता है 7 और ऑप्शन डी कहता है 14। अब आपको बताना है कि मैकडूगल के अनुसार कितने प्रकार के संवेग होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका बनता है 14, यानी मैकडूगल ने 14 प्रकार के संवेगों पर बात की है। और कंटेंट वाले पोर्शंस में आपने बहुत अच्छे से कवर किया होगा। उम्मीद करता हूं कि इन सभी प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक आप इजीली पहुंच पा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 30 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 30 में आपसे पूछा गया है कि जन्म से 5 वर्ष तक की अवस्था कहलाती है, यानी कि जन्म से लेकर 5 वर्ष तक की जो अवस्था है, स्टेज है, उसको क्या कहते हैं। ऑप्शन ए कहता है शैशवावस्था, ऑप्शन बी कहता है भ्रूणावस्था, ऑप्शन सी कहता है बाल्यावस्था और ऑप्शन डी कहता है नवजात अवस्था। अब आपको बताना है कि जन्म से लेकर यानी कि बर्थ से लेकर 5 वर्ष तक की जो अवस्था है उसको हम जानते हैं शैशव अवस्था के नाम से। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता है, यह विशेषता है। यानी कि समस्या के अर्थ को, यानी कि जो भी प्रॉब्लम है उसके अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों को, वातावरण में जो कमियाँ हैं एवं जो रिक्तियाँ हैं उसके प्रति यदि आप सजग होते हैं, अलर्ट होते हैं, तो यह विशेषताएँ किसकी है? ऑप्शन ए कहता है प्रतिभाशाली बालकों की, ऑप्शन बी कहता है सामान्य बालकों की, ऑप्शन सी कहता है सृजनशील बालकों की और ऑप्शन डी कहता है सभी बालकों की। अब आपको बताना है कि समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों एवं कमियों और रिक्तियों के प्रति यदि आप सजगता होते हैं तो यह विशेषताएँ आपके सृजनशील बालकों की होती है। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर सी, सृजनशील बालकों की। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 32 आपसे कहता है कि निम्न में से कौन सी अक्षमता केवल जन्मजात होती है, यानी कि निम्न में से कौन सी अक्षमता यानी कि डिसेबिलिटी ऐसी कौन सी है जो जन्मजात होती है। ऑप्शन ए कहता है दृष्टि दोष, ऑप्शन बी कहता है श्रवण दोष, ऑप्शन सी कहता है मुख बधिर और ऑप्शन डी कहता है मंद बुद्धि। अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सी अक्षमता केवल जन्मजात होती है। तो देखिए जो दृष्टि दोष है ये बाद में भी हो सकती है और जन्मजात भी हो सकती है। तो केवल जन्मजात की बात की गई है, इसका मतलब दृष्टि दोष आपको बाद में भी हो सकती है, तो इसीलिए ये ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं हो सकता। श्रवण दोष, श्रवण दोष भी आपके बाद में हो सकती है, अगर आपको कहीं चोट लग जाए और आपको सुनाई कम दे तो ये जो दोष है ये जन्मजात नहीं होती है। और मुख बधिर यानी कि अगर आपके सिर में कहीं चोट लग जाए तो हो सकता है कि आप एक भाषा को भूल जाते हैं या आपकी बोलचाल में परिवर्तन आ जाते हैं, तो इस वजह से मुख बधिर जो है वो आपकी बाद में भी हो सकती है इस प्रकार की अक्षमता। लेकिन जो मंद बुद्धि है स्टूडेंट्स वो आपकी जन्मजात होती है, क्योंकि मंद बुद्धि का मतलब होता है कि आपकी आईक्यू लेवल जो है वो 70 से नीचे है और 70 से नीचे जो आईक्यू लेवल है वो डिपेंड करता है कि आपकी अनुवांशिकता किस प्रकार की है। तो इसीलिए जो अक्षमता है मंद बुद्धि ये जन्मजात हो सकती है, केवल और केवल जन्मजात हो सकती है। इसके अलावा अगर आप सही जगह डायरेक्शन लेंगे, अगर आपको सही तरीके से विकसित किया जाएगा तो मंद बुद्धि की प्रॉब्लम आपके अंदर नहीं हो सकती अगर आपके अंदर आईक्यू की कोई कमी ना हो। तो यहाँ पर अगर हम चारों ऑप्शन देखेंगे तो केवल जन्मजात जो अक्षमता है वो हो सकती है आपकी मंद बुद्धि, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 33 आपसे कहता है कि मंद अधिगमकर्ता जिनकी शैक्षिक उपलब्धि सामान्य योग्यता से कम रह जाती है कहे जाते हैं, यानी कि मंद अधिगमकर्ता यानी कि जिनकी अधिगमकर्ता जो मंद होते हैं, यानी कि जिनके सीखने की क्षमता बहुत कमज़ोर होती है, जिनकी शैक्षिक उपलब्धि यानी कि जो शिक्षा के क्षेत्र में जो उपलब्धि प्राप्त करते हैं वो सामान्य योग्यता से यानी कि एवरेज से जिनकी कम रह जाती है, यानी कि जो सामान्य बच्चों से जिनके सीखने की क्षमता या शैक्षिक उपलब्धि जिनकी कम रह जाती है उनको कहते हैं। ऑप्शन ए कहता है पिछड़े, ऑप्शन बी कहता है विशेष, ऑप्शन सी कहता है बाल अपराधी, ऑप्शन डी कहता है मानसिक रूप से कमजोर। अब आपको बताना है कि अगर किसी बच्चे की सीखने की क्षमता सामान्य योग्यता से कम रह जाती है तो उसको हम क्या कहते हैं? तो उस बच्चे को हम कहते हैं पिछड़ा बालक, क्योंकि वो सामान्य बच्चों से भी, सामान्य योग्यता से भी वो चीज़ों को कम तरीके से सीख पाता है या उसकी शैक्षिक उपलब्धि सामान्य योग्यता से भी कम है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है पिछड़े। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 34 आपसे कहता है कि निम्न में से कौन सी इकाई का उपयोग सुनने की क्षमता की जांच हेतु किया जाता है? यानी कि निम्न में से कौन सी ऐसी इकाई है, कौन सा ऐसा यूनिट है जिसका उपयोग हम सुनने की क्षमता की जांच के लिए करते हैं। ऑप्शन ए कहता है डेसीमीटर, ऑप्शन बी कहता है डेसिबल, ऑप्शन सी कहता है डेसीपाइन और ऑप्शन डी कहता है डेसी बिंदु। तो अगर आप कभी भी सुनने की क्षमता की जांच करते हैं तो इसके लिए जिस यूनिट का उपयोग करते हैं उसका नाम होता है डेसिबल, यानी कि जो ध्वनि है इसकी जो नाप हम नापते हैं उसको डेसिबल में नापा जाता है, इसीलिए सुनने की क्षमता की जांच के लिए डेसिबल यूनिट का उपयोग करते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 35 आपसे कहता है कि स्कूली बच्चों में व्यक्तिगत भिन्नताएं किस रूप में पाई जाती है। देखिए जो स्कूली बच्चे होते हैं उनमें जो व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती है वो किस रूप में पाई जाती है। ऑप्शन ए कहता है शारीरिक रूप में, ऑप्शन बी कहता है मानसिक रूप में, ऑप्शन सी कहता है रुचि के रूप में और ऑप्शन डी कहता है सभी। तो जो स्कूल में जो बच्चों में व्यक्तिगत भिन्नताएं आपको देखने को मिलते हैं वो शारीरिक रूप से भी देखने को मिलते हैं, मानसिक रूप से भी देखने को मिलते हैं और रुचि के आधार पर भी देखने को मिलते हैं। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 36 आपसे कहता है कि वर्तमान में निशक्त बच्चों की शिक्षा के लिए कहा गया है। देखिए वर्तमान समय में जो निशक्त बच्चों की शिक्षा के लिए आप जिस शिक्षा का प्रावधान करते हैं उसको कहा जाता है, ऑप्शन ए कहता है समावेशी शिक्षा, ऑप्शन बी कहता है विशेष शिक्षा, ऑप्शन सी कहता है समेकित शिक्षा और ऑप्शन डी कहता है कोई नहीं। तो वर्तमान समय में जो निशक्त बच्चे होते हैं उनकी शिक्षा के लिए हम जिस शिक्षा का प्रयोग करते हैं उसे हम कहते हैं समावेशी शिक्षा। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है कि अलेक्सिया है, यानी कि अलेक्सिया जो लर्निंग डिसेबिलिटी है वो क्या है। ऑप्शन ए कहता है पढ़ने की अक्षमता, ऑप्शन बी कहता है लिखने की अक्षमता, ऑप्शन सी कहता है लिखने की क्षमता और ऑप्शन डी कहता है सुनने की क्षमता। तो देखिए क्षमता वाले जो ऑप्शन है ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि अलेक्सिया एक बीमारी है और जो बीमारी है उसको हम अक्षमता कहते हैं, इसलिए ऑप्शन सी और डी बिल्कुल नहीं हो सकता। और अलेक्सिया यानी कि डिसलेक्सिया का संबंध आपके पढ़ने से होता है, तो अलेक्सिया का संबंध भी आपके पढ़ने से ही होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। बी इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि जो लिखने संबंधी जो अक्षमता है उसको हम कहते हैं डिसग्राफिया।
तो डिसग्राफिया का संबंध होता है लिखने की अक्षमता से, इसीलिए ये बी ऑप्शन आपका नहीं हो सकता। तो अलेक्सिया का संबंध आपके पढ़ने की अक्षमता से, यानी कि अलेक्सिया एक छोटा शब्द है, यानी कि ये पढ़ने से संबंधित बीमारी को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन बहुत दायरा इसका कम होता है। और जो डिसलेक्सिया होता है वो पढ़ने संबंधित व्यापक अर्थ को प्रदर्शित करता है, यानी कि पढ़ने संबंधित जो भी बीमारियाँ होती है उनको हम डिसलेक्सिया कहते हैं, जो ब्रॉड तरीके से डिफाइन करते हैं, और शॉर्ट तरीके से जो डिफाइन करते हैं उसको हम अलेक्सिया कहते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 38 आपसे कहता है कि विशिष्ट बालकों के अंतर्गत कौन आते हैं। देखिए विशिष्ट बालक मतलब जो स्पेशल चाइल्ड है उसके अंतर्गत कौन आते हैं ये आपको बताने हैं। ऑप्शन ए कहता है पिछड़ा बालक, ऑप्शन बी कहता है प्रतिभाशाली बालक, ऑप्शन सी कहता है मंदबुद्धि बालक और ऑप्शन डी कहता है ये सभी। यानी कि जो विशिष्ट बालक होते हैं स्टूडेंट्स, स्पेशल चाइल्ड होते हैं, उनके अंतर्गत कौन आते हैं। तो देखिए जो हम टर्मन के अनुसार आईक्यू का वर्गीकरण करते हैं तो उसके अंतर्गत जो टेबल होता है जिसमें हम प्रतिभाशाली बालक, पिछड़े बालक, औसत बुद्धि वाले बालक, मंद बुद्धि वाले बालक, जड़ बुद्धि वाले बालक, इन सभी को पढ़ते हैं। और जो आपके औसत बुद्धि वाले बालक है इनको छोड़कर बाकी जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं और जो मंद बुद्धि वाले बालक होते हैं वो सभी बालक आपके स्पेशल बालकों की कैटेगरी में आते हैं। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर डी। यानी विशिष्ट बालकों के अंतर्गत आपके पिछड़े बालक भी आ जाएंगे, प्रतिभाशाली बालक भी आ जाएंगे और मंद बुद्धि वाले बालक भी इसके अंतर्गत आ जाएंगे। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 39 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 39 आपसे कहता है कि मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है। ये कथन है, यानी कि ये जो कथन है आपके सामने, मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है, ये कथन किस महोदय का है। ऑप्शन ए कहता है शेफर का, ऑप्शन बी कहता है ड्राइवर का, ऑप्शन सी कहता है हेडफील्ड का और ऑप्शन डी कहता है लेडेक्स का। तो आपको बताना है कि मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है और ये कथन आपके ड्राइवर महोदय का है, यानी जेम्स ड्राइवर महोदय का ये कथन है। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न और लास्ट प्रश्न इस Test Series 2 का आपके स्क्रीन पर है स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 40 कि प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। यानी कि देखिए जो प्रतिभाशाली है यानी गिफ्टेड चाइल्ड है उसके होने का संकेत नहीं है, यानी कौन सा ऐसा संकेत है जो उस बच्चे के प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं देते हैं, वो आपको बताना है। ऑप्शन ए कहता है विचारों में सृजनात्मक, यानी विचारों में जो आपकी थिंकिंग है इसमें क्रिएटिविटी होना। ऑप्शन बी कहता है दूसरों के साथ। ऑप्शन सी कहता है अभिव्यक्ति में अनूठापन, यानी कि जो आप एक्सप्रेस करते हैं उसमें आपका एक यूनिकनेस। और ऑप्शन डी कहता है कौतूहल, यानी कि किसी भी चीज़ को सही ढंग से बोलना यानी किसी भी चीज़ को सही ढंग से एक्सप्लेन करने की क्वालिटी को रखना। तो प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो आपको लगता है कि प्रतिभाशाली होने के संकेत नहीं है के अंतर्गत आते हैं? तो देखिए, प्रतिभाशाली होने के संकेत में आते हैं विचारों में सृजनात्मकता, यानी कि अगर आपके विचारों में सृजनात्मकता है तो इसका मतलब आप गिफ्टेड चाइल्ड की कैटेगरी में आते हैं। अभिव्यक्ति में अनूठापन, यानी कि अगर आप किसी चीज़ को अभिव्यक्त कर पाते हैं, बेहतर ढंग से किसी चीज़ को प्रदर्शित कर पाते हैं, तो इसका मतलब आप प्रतिभाशाली बालकों की कैटेगरी में आते हैं। और कौतूहल का मतलब भी होता है यही कि आप किसी चीज़ के बारे में बेहतर ढंग से बता पाना या समझा पाना, किसी चीज़ को क्लियरिटी के साथ बोल पाना, ये भी एक क्वालिटी है जो प्रतिभाशाली बच्चों के अंदर होते हैं। लेकिन दूसरों के साथ, यानी कि दूसरों के साथ हाँ में हाँ मिलाना, ये आपके प्रतिभाशाली बालक के संकेत नहीं है। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी प्रतिभाशाली होने के संकेत नहीं है दूसरों के साथ। उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक जितने भी प्रश्न मैंने आपके साथ डिस्कस किए उन सभी प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक आप इजीली पहुंच पाए होंगे। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके स्कोर कितने रहे और क्वेश्चनों का स्तर आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।